नमस्कार, हमारा देश एक मुश्किल दोर से गुजर रहा है, बहुती मुश्किल दोर से, इसलिए हम सब को एक साथ मिलकर इसका सामना करना पड़ेगा, और इस करोना वाइरिस को हमेशा के लिए आटाना पड़ेगा, इसलिए मेरे हाथ जोड की बिंती है, आप सब से, के गर्मेंट के इंस्ट्रक्शन्स को फॉलो कीजिए, और घर से बाहर नहीं निकलिए, घर से बाहर तब निकलिए जब बहुत बहुत जरूरी हो, अपने घर पे रहिए, अपनी फैमिली के साथ अच्छा वक्त बिताईए, और प्लीज, एक बार और, गर्मेंट जो कहती है, वो सुनिए, उनका पालन कीजिए, और सुरक्षित रहिए, और ये करोना वायरिस को हमें हटाना ही होगा, जैएट कैसे हैं, आपने गोर किया कि सटली, जिंदगी में किसी चीज की कोई एहमियत ही नहीं रही? मेरे पास इतनी कमीजे हैं, मेरे पास इतने सूट्स हैं, मेरे पास इतनी चीजे हैं, या मैं इस चीज की तैयारी कर रहा हूं, अब मैं देखो क्या करके दिखाता हूं, मैं अपनी क्लास में फर्स्ट आता हूं, ये सब बेमानी सा रगने लगा है, मेरे पास गाड़ी है, तुम्हारे पास क्या है मेरे पास तुम मा भी नहीं है मा भी बाई के घर बे बैठी भी है so everything is become so unimportant हम तुछ मात्र हो गए हैं तुछ मात्र समझते न जीरो हम जीरो इस बात का हैसास हमें हो जाना चाहिए था कि हम जीरो ही थे हमारा दिमाग खराब हो गया था हम अहंकार की चरम सीमा तक पहुँच गये थे हमारे अहंकार के हमारे एरगेंस की कोई इंत्या ही नहीं रही थी हम अपने आप को खुदा बगवान गौड समझने लगे थे हमने मुहावरा ही बना लिया था इस गौड इस गौड इस गौड अट आगे सब आकात पर जमीन पर मौताज होके सब डरे डरे से इदूर अपने घर में डरे डरे से गूम रहे हैं इदरू दरू इक मिनाबाद की एक ऐसी हासी जो आँख तक पहुंचती नहीं मेरा मतलब आपको डिमॉरलाइज करने का नहीं है मेरा मतलब है कि ये मैंने पहले भी कहा था ये अमरित मंतन है इसमें जहर भी निकलेगा और अमरित भी निकलेगा पर जब अमरित निकलेगा और जहर चला जाएगा तो फिर उसके बाद हम अपने आपको जुबारा भगवान, खुदा, गौड़ ना समझने की कोशिश करें हम अपने प्लैनेट के आसपास के लोगों की कदर करें, उनकी इस्द करें है ना